तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। आप सबका साथ एक और न्यू वीडियो में। खेला तो सोलो वर्सेस स्क्वाड आया था फैक्ट्री के अंदर। अब वो इसलिए क्योंकि जब मैं लॉबी में खड़ा था ना तो भाई सामने एक स्क्वाड आ जाती है और खड़े होके भाई करने लगते हैं वो बंदे मुझे चैलेंज कि भाई ये वो अंड संड। तो भाई मुझे यहाँ पर फैक्ट्री उतरना पड़ता है और भाई इन बंदों को थोड़ा सा मतलब मज़ा चखाना आया था मैं। अब फर्स्ट लैंडिंग होती है मेरी मतलब इनसे पहले, और लकीली मेरे को गन भी मिल जाती है। खैर दूसरा बंदा पुश कर रहा है। तो भाई लोग मुझ पे तो हो गया क्रिकेट का भूत सवार, क्योंकि मुझे जीतने इस बार प्ले स्पोर्ट पर दस करोड़ तक के विनिंग्स आ गए। मैच सीजन और प्ले स्पोर्ट के विनिंग्स का भूत सब पे ही चढ़ेगा, क्या तुमको नहीं पता? अरे मेरे भाई डाउनलोड करो मेरा favourite Playerzpot gaming app, जो सिर्फ मेरा ही नहीं मेरे जैसे एक करोड़ लोगों का फेवरेट फैंटेसी गेमिंग ऐप है। और इस सीजन के विनिंग्स तो भाई बवाल है बवाल। तो इंडिया के हर घर में होगा क्रिकेट का भूत सवार। अब प्ले स्पोर्ट पर मैं सिर्फ स्पोर्ट्स ही नहीं, बहुत ईजी एंड एंटरटेनिंग गेम भी खेलता हूँ, जैसे Ludo, Rummy, snakes and ladder, Call Break, ऐसे पंद्रह प्लस एक्साइटिंग गेम्स हैं जिनको खेलो और जीतो भाई पचास लाख तक की विनिंग। अब तुम लोग बोलो कि भाई इतने सारे ऐप्स हम केवल प्ले स्पोर्ट पर ही क्यों खेलें, तो रीजन भी सुन लो। दस करोड़ तक की विनिंग प्राइस है, देख लो, है ना अमेजिंग। और ऐसे रोज नए नए अलग ऑफर्स चलते रहते हैं। इजी विड्रॉल कर सकते हो विद नो के वाई सी। अब विनिंग सीधा अकाउंट में। एक करोड़ से भी ज्यादा यूजर्स है, जो कि स्ट्रेट बताता है कि प्ले स्पोर्ट कितना ट्रस्टवर्दी एंड सिक्योर है। प्ले स्पोर्ट एंड्रॉइड और आई ओ एस दोनों के लिए अवेलेबल है। तो ये मैच सीजन सिर्फ खुद मत खेलो, अपने दोस्तों को भी बुलाओ और उठाओ रेफर एंड उनका भी बोनस। अब ज्वाइन करने में लेट मत करो, नीचे लिंक है, तुरंत क्लिक करके इंस्टॉल करो प्ले स्पोर्ट ऐप और भिड़ते हैं अपनी फेवरेट क्रिकेट टीम या फिर फेवरेट गेम के साथ। Link in the description, download Playerzpot now. अब मेरे को यहाँ पर बचने की उम्मीद है बहुत ही ज़्यादा कम लग रही थी। अब दो बंदों को नॉक करने के बाद चलो मैंने सोचा कोई बात नहीं, हीलिंग्स वगैरह खोज के मार वार लेंगे, लेकिन जैसे ही तीसरा बंदा आता है वो भी एस ट्वेल्व के के साथ, तो भाई सच बता रहा हूँ मैंने उम्मीदें छोड़ दी थी। और उसी टाइम पे ये बंदा भी कवर फायर दे रहा था सामने वाला, तो इसकी भी बुलेट से भी मैं बचता हूँ, मतलब किस्मत हमारे पूरे साथ थी। अब देखो हीलिंग्स नहीं थी मेरे पास। अब कैसे भी मैं इसको डैमेज करता हूँ और डैमेज होने के बाद पैनिक होकर ये बंदा थोड़ा बहुत और डैमेज ले लेता है। मतलब कुल मिलाकर हमारी मतलब मेरी और उसकी हेल्थ सेम ही थी और मेरे को कुछ बैंडेजेस मिल चुके थे। लेकिन जैसे ही मैं छत के ऊपर आता हूँ, मैंने अपना नोटिस करना फुटस्टेप आते हैं कंटेनर साइड से, और भैया जी इमोट करे थे इधर खड़े होके, लेकिन मैं भी यहाँ पर कम नहीं था भाई। मैंने इसको स्पॉट किया और कूदते हुए भी कैसे भी इसको लपेट लेता हूँ, और लपेटने के बाद भाई थोड़ा सा छिड़ा विड़ा देते बंदों को, मतलब झलनी भी तो चाहिए यार इतना मस्त मस्त इमोट रखे तो। अब मैं अपनी आईडी में नहीं खेल रहा, फिर से बता रहा हूँ, ये जो आईडी अभी मोंटेक्स गेमिंग के है, तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, मतलब क्रेडिट वगैरह सब कुछ मिल जाएगा, चेकआउट कर लेना एक बार। अब आता हूँ इस वाली जगह पर।
अब लकीली भाई मैं इस बंदे को नॉक नहीं कर पाता और जिसके कारण भाई मैं बाल बाल बचता हूँ इधर, क्योंकि पीछे की तरफ बहुत सारे बंदे थे और मैं उस बंदे को नॉक करने के बाद पक्का वहाँ पर रुक के फाइट लेता, और इतने सारे बंदे थे कि भाई फाइट नहीं ले पाता मैं, मतलब पेटी कंफर्म थी अपनी, लेकिन बच जाता है वो और हम भी साथ साथ। अब वो सामने एक बग्गी रुकी थी और इसने भी मेरे को देख ही लिया था, तो भाई ये भी रुक के मेरी तरफ ही बढ़ रहा था, लेकिन मैं इसको लपेट लेता हूँ। अब फाइव के एमओ की थोड़ी बहुत कमी हो गई थी मेरे पास और मेरे को जहाँ तक समझ में आ रहा था कि अगर मैं यहाँ पर सर्वाइव कर जाता हूँ तो मैं बहुत सारे किल्स उठा लूँगा, तो इसलिए मैं थोड़ी बहुत फाइव के एमओ उठाता हूँ। ये भैया जी दिखते हैं इधर, इसको नॉक करता हूँ, साथ ही साथ फिनिश भी करता हूँ। और ये किसी बॉट वगैरह को मारा था तो भाई पीछे वाली बग्गी को इग्नोर करते फिलहाल के लिए और स्पॉट करते उस बॉट को। अब देखो एक बंदे को मैंने जहाँ पर स्मोक हो रखा है ना उधर भी नॉक किया था, तो मुझे लगा ना कि जिस बंदे को अभी मैंने जस्ट नॉक और फिनिश दिया ना उसने वो स्मोक किया, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। उस पेड़ के नीचे अभी वो बंदा रिवाइव हो रहा है और अब तक हो भी चुका है। अब मैच होता है भाई, जैसे रेड जोन फटना स्टार्ट होता है, मैं रेड जोन से थोड़ा बहुत बाहर आ रहा था, मुझे बंदे को मतलब बंदा मुझे स्पॉट होया था और उसके बाद मैं उसको ट्राई करता हूँ वापस से नॉक करने का, लेकिन पता नहीं कौन सा एक ग्लिच होता है, मैं उसको मारता तो हूँ लेकिन भाई वो बंदा वहाँ पर होता ही नहीं, पेड़ के पीछे स्मोक में बैठा होता है और जब तक मैं उसको मारता भाई तब तक तो भाई सीन हो चुका था, मर जाते हम। और एक बंदा क्लोजिंग भी कर गया था, अगर हम वहाँ पर उस बंदे को नॉक भी दे देते ना तो थोड़े बहुत चांसेस कम थे कि भाई हम पास वाले को भी लपेट लेते। खैर जो भी वहाँ पर मर जाते हैं सेकंड मैच लगा लेते हैं। और तबाही इस वाले मैच में तो देख लेना यार, ऐसा नहीं कि भाई बोरिंग होने वाला है, मतलब है क्लच। अब मुश्किल इस वाले मैच की भाई उतरते के साथ ही स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि जब मैं उतरा था तो भाई हमारे जस्ट ऊपर एक पूरी की पूरी स्क्वाड उतर जाती है, दिवांशु की पेटी तो वहीं पर बन जाती है और मैं कैसे भी बच के निकल लेता हूँ, क्योंकि मेरे पास गन वगैरह नहीं थी तो भाई भागना ही पड़ता मुझे और मैं दिवांशु को नहीं बचा पाता यार। तो फटाफट से यहाँ पर मैं एक बंदे को नॉक करता हूँ और दूसरे का मैंने किल चुराया है। तो अब मेरे पास गन्स थी, मैं पुश करके मतलब पुश करके बदला बदला या फिर निपटा सकता था बंदों को। तो मैं धीरे धीरे करके क्लोजिंग करने लग जाता हूँ और एक जिस बंदे को मैंने नॉक दिया था ना भाई वो शायद से रिवाइव हो रहा होगा।
तो यही सोचते हुए मैं फटाफट से पुश कर देता हूँ। खैर इन दोनों को निपटाने के बाद इन दोनों की पीटा चेक करता हूँ मैं, क्योंकि एमओ की थोड़ी बहुत कमी थी मेरे पास। अब आई तो इधर दो दो स्क्वाड्स थी, लेकिन इन दोनों को जैसे निपटाना भाई इधर बिल्कुल सन्नाटा हो चुका, मतलब केवल बॉट्स की गन समझा रहे थे। अब इसको नॉक देता हूँ मैं और फिनिश भी करता हूँ साथ ही साथ। तभी ये भाई साहब मुझे स्पॉट होते हैं, जो कि भाई बिल्कुल खतरनाक वाला मेरे ही मतलब ओपन में आने का वेट कर रहा था, तो उसको इजीली निपटाते और इसी के साथ ये पूरी की पूरी स्क्वाड तो निपट जाती है। लेकिन वेट बस यहाँ पर दूसरी स्क्वाड का था, वो बंदे हमें कहीं से भी सरप्राइज कर सकते थे। तो मैं थोड़ा बहुत अलर्ट था, थोड़ा सा कवर में ही रह के खेल रहा था। सामने की तरफ कुछ बॉट्स वगैरह फ्री के किल्स दिखते हैं मेरे को, तो इनको निपटाते हैं और निकलते हैं यहाँ से, क्योंकि जहाँ तक मुझे लग रहा था कि भाई अब थर्ड में कोई भी बंदा नहीं है तो निकलना ही सही रहेगा। फिलहाल सामने की तरफ एक बंदा दिखता है, अब डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा दूर होता है, इसलिए वो बंदा मतलब खबर में चला जाता है यार, और डैमेज देता है मैंने उसे भरपूर, लेकिन बच जाता है वो। खैर कुछ और बोट्स मिलते हैं मुझे तो उनको भी निपटाते हैं, और उसके बाद तो भाई मैं सीधा इस वाली जगह पर पहुंचा था। लेकिन जब तक मैं पहुंचता हूँ वो गाड़ी वाला बंदा गाड़ी में बैठ के नौ दो ग्यारह हो जाता है। खैर बंदों को खोजते खोजते हम सीधा इस वाली जगह पर पहुँच जाते हैं और फाइनली हमें बंदे मिल जाते हैं। इधर एक पूरी की पूरी स्क्वाड मेरे पीछे पड़ जाती है। अब बचना मुश्किल था काफ़ी ज़्यादा, लेकिन देखो उनको कैसे चकमा देते हैं। अब एक तो बंदों के पास ऑटो गन नहीं था भाई, पता नहीं कौन सा शॉर्ट गन वाट गन चला रहे थे, मतलब समझ में नहीं आया मुझे। लेकिन देखो वो बंदे मेरे पीछे पड़े हुए थे और मुझे ऐसा लग रहा था ना कि वो मेरे ऊपर पुश करेंगे स्टेडियम के अंदर, क्योंकि उन्होंने मुझे देखा इधर आते हुए। लेकिन मैं काफ़ी देर तक वेट करता हूँ, बंदे तो इधर आते नहीं और किसी मतलब किसी और ही स्क्वाड से सामने की तरफ फाइट करने लग जाते हैं। तो मैं फटाफट से बगी वगैरह लेने का टाइम नहीं था मेरे पास, मैं फटाफट से स्कीइंग करके निकाल लेता हूँ, क्योंकि जस्ट सामने ही फाइट हो रही थी और जल्दी से पहुँचते हैं, वरना भाई किल्स भी गायब हो जाएंगे सारे के सारे। अब वो सामने जो एल्फ सेट वाला बंदा था ना, वो मुझे थोड़ा बहुत ठीक ठाक लग रहा था। तो यहाँ पर मैंने पता है क्या किया, इस बंदे को नॉक करने के बाद छोड़ दिया, ऐसे थोड़ा बहुत डैमेज दे दिया ताकि वो जो बंदा है ट्राई करे अपनी पूरी इस बंदे को बचाने की, और होता ऐसी है वो बंदा खर जाता जल्दबाजी।
बंदे के पास हीलिंग्स वगैरह नहीं थी, उस बंदे को हील मतलब हेल्थ करना चाहिए था। और मेरी पेटी भी कंफर्म थी इधर, क्योंकि भाई बंदे ने बहुत ही ज़्यादा लो कर दिया था मुझे। अच्छा खेला, लेकिन जहाँ तक मेरी प्लानिंग थी भाई वो सक्सेसफुल हुई। और हम आते सीधा उस वाली जगह पर और मतलब यार लूटते भी उन सभी को, लेकिन वो सब चीज़ें एक्सप्लेन नहीं की जाती यार। हम सीधा गाड़ी उठाकर आते इस वाली जगह पर, बंदा देखता मुझे टावर पे। मैं भी अच्छे मौके का वेट करने लगा था कि भाई मिस नहीं होना बिल्कुल भी, क्योंकि अगर बंदा बच गया तो भाई दिक्कत मेरे लिए ही करेगा। तो मैं यहाँ पर मस्त एक अच्छे मौके की तलाश में था और जैसे मुझे मौका मिलता है फटाफट से उस बंदे को नॉक करता हूँ। मैं फिनिश करने की भी ट्राई किया, लेकिन बंदा बच जाता है। खैर ये बंदा किसी और को ही स्पॉट करने का ट्राई कर रहा था, तो जिस डायरेक्शन में वो बंदा देख रहा था मैं भी उसी में चेक करता हूँ और लकीली एक बॉट दिख जाता है मेरे को। अब इसको फिनिश करते हैं क्योंकि रिवाइव वगैरह होने के चांसेस थे। तो भाई इसको फिनिश करने के बाद देखो सामने की तरफ गाड़ी दिख गई होगी। अब गाड़ी तो मुझे बहुत देर पहले दिख गई थी, लेकिन बंदों का शक था मेरे को कि बंदे हैं कि नहीं। लेकिन थोड़ी देर बाद क्या होता है कि भाई वो बंदे उधर से पिस्टल चलाना स्टार्ट कर देते हैं, तो मेरे को थोड़ा बहुत शक होता है कि भाई टुल्की वगैरह होगी। तो मैं भी मतलब थोड़ा बहुत रिस्क नहीं लेते हुए एक नेट की पिन खींचता हूँ, ट्राई करता हूँ कि एक बंदे को तो नॉक ले ही लूँ मैं, लेकिन बस डैमेज जाता है यार और रिस्क तो भाई लेना ही था। अब मुझे नहीं पता था कि भाई ये रिस्क इतना बड़ा होने वाला है। अब बेस्ट वाले की, की उम्मीद मैंने की थी कि बेस्ट वाले की होगी, लेकिन भाई आर पी जी की भाई एक परसेंट भी नहीं की थी मैंने। खैर उसको नॉक करते हैं, बाहर बार बचते हैं और अब बारी है लास्ट बचे हुए बंदे की, तो घुस जाता हूँ मैं सीधा। अब इस वाले बंदे की बेस्ट वाले के चलती नहीं भाई, एक तो उस बंदे की आर पी जी फेल हुई और ऊपर से इस एस ट्वेल्व के वाले का एक शॉट भी नहीं लगा। खैर दूर से एक और आर पी जी का शॉट आया मेरे ऊपर और उससे भी मैं बाल बाल बचता हूँ। मतलब किस्मत देखो आज के मैच में थी हमारे साथ। अब देखो वो बंदे दोबारा भी आर पी जी चला सकते थे और आर पी जी का तो पता ही आपको, अगर एक किलोमीटर दूर भी चले तो भाई आप मर सकते हो। तो मैं ज़्यादा रिस्क ना लेते हुए पीछे आता हूँ और तभी पीछे से गन साउंड्स आने लगते हैं। अब अच्छे मौके की तलाश में था मैं और जैसे इस बंदे का ध्यान पूरा सामने वाले पर हो जाता है भाई मैं लपेट लेता हूँ इसको। अब सामने वाले बंदे को मैंने जितना मारा उतने में तो उसको बचना नहीं चाहिए था, क्योंकि इस बंदे ने भी डैमेज दिया होगा उसको, लेकिन भाई वो बंदा बच जाता है यार, किस्मत अच्छी थी उसकी। अब लेफ्ट साइड आर पी जी वाले से बचने के लिए मैं एक स्मोक कर लेता हूँ इधर। और मेरा मतलब जो डिसीजन ये था कि भाई सामने की तरफ पुश करके सबसे पहले इसको निपटाएंगे, क्योंकि अगर हम लेफ्ट गए तो भाई क्या पता आर पी जी वाला हमारी वेट कर रहा हो, तो एक किल लेके क्यों ना मरे। तो मैं इस वाले के ऊपर पुश कर देता हूँ, लेकिन जब तक मैं पहुँचता हूँ बंदा इधर से नौ तो ग्यारह हो चुका था, क्योंकि लेफ्ट साइड देखो, मतलब इधर नहीं लेफ्ट साइड।
अब ट्राई तो बहुत किया कि भाई इसको लपेट लिया जाए, लेकिन भाई फिर से बंदा बच के निकल जाता है। इधर किस्मत काफ़ी ज़्यादा अच्छी चल रही थी इसकी भी। अब मैं यहाँ पर फटाफट से स्की करके जोन में जाने लगा था क्योंकि जोन भी स्टार्ट हो चुका था। और इतने देर में क्या होता है ना कि जो पहाड़ वाले बंदे थे, मतलब आर पी जी वाले, वो इस बंदे को स्पॉट कर लेते हैं, लेकिन मैं भी भाई उसकी मदद करने के लिए पहुँच जाता हूँ। अब जैसे मैं इधर पहुँचता हूँ बंदों का ध्यान मेरे ऊपर आ जाता है और इतने देर में क्या होता है कि राइट वाला बंदा क्लोज इन कर जाता है और भाई बस देखना क्या कमाल करने वाला है वो आगे। अब भले ही मैंने भी डैमेज वैमेज देने का काम किया, लेकिन भाई बंदे ने घुस के इधर वन we to कर दिया। अब बंदे की हिम्मत को तो दाद देना ही पड़ेगा। खैर यही थी आज की वीडियो में, कैसी लगी वीडियो कमेंट करके बताना। वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे सेलेक्ट कर लेना और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना, लिंक इन the description. मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.